आपने जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में पढ़ा या सुना होगा। यह भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का सबसे काला इतिहास है, जब ब्रिटिश अत्याचारों के चलते 13 अप्रैल 1919 को सैकड़ों भारतीय मारे गए थे। वह काला दिन जब ब्रिटिश सरकार की बर्बरता ने एक राष्ट्र की अंतरात्मा को हिलाकर रख दिया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड को Amritsar नरसंहार भी कहा जाता है, क्योंकि यह घटना पंजाब के Amritsar में हुई थी। जिस दिन यह घटना हुई उस दिन पंजाब के प्रमुख त्योहारों में से एक बैसाखी का त्योहार था। जलियांवाला बाग की घटना से पहले भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दो प्रसिद्ध नेताओं सत्यपाल और सैदुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के विरोध में गुस्साई भीड़ ने मार्किला नामक एक इंग्लिश मशीनरी पर हमला किया था। भीड़ में मौजूद लोगों ने उसे लाठियों से पीटकर मरने के लिए छोड़ दिया था। गुस्साई भीड़ के हमलों और विद्रोह की घटना के बाद 12 अप्रैल 1919 को ब्रिगेडियर जनरल रेजिनाल्ड डायर ने सार्वजनिक समारोह पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की थी, लेकिन आम जनता को इसके बारे में नहीं बताया था। रिकॉर्ड्स के मुताबिक डायर ने फायरिंग का आदेश देने से पहले न ही बाग में इकट्ठा हुए लोगों को चेतावनी दी थी और न ही उन्हें वहां से जाने के लिए कहा था। इस दौरान 1650 राउंड फायरिंग हुई थी और ब्रिटिश जवानों ने फायरिंग तब रोकी थी जब उनके गोला बारूद खत्म हो गए थे। जलियांवाला बाग में एक कुआं था। लोग गोलियों से बचने के लिए उस कुएं में कूद गए थे, लेकिन उनकी भी मौत हो गई थी। कहा जाता है कि उस कुएं से 120 शवों को बाहर निकाला गया था। ब्रिटिश राज के आधिकारिक रिपोर्ट में कहा गया था कि इस घटना में 379 लोगों की मौत और 1100 लोग घायल हुए थे, लेकिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मुताबिक उस दिन 1500 से ज़्यादा लोग मारे गए थे। इस नरसंहार के बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने किंग जॉर्ज भी द्वारा किए गए नाइटहुड टाइटल को त्याग दिया था। वहीं महात्मा गांधी ने केसर ए हिंद पदक को लौटा दिया था, जो उन्हें दक्षिण अफ्रीका में बोअर युद्ध के दौरान किए गए कामों के लिए दिया गया था। क्रांतिकारी गदर पार्टी के सदस्य उधम सिंह ने जलियांवाला बाग नरसंहार का बदला लेने के लिए 13 मार्च 1940 को डायर को गोली मारकर हत्या कर दी थी। नरसंहार में से बचे लोगों में से एक सिगार सिंह थे, जिनका निधन 113 वर्ष की आयु में 29 जून 2009 को Amritsar में हुआ था। फ्रेंड, ये थी जलियांवाला बाग से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी जो आप सभी को जानना चाहिए। तो फ्रेंड, कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।